Hello students and welcome to my channel. Today we will do your chapter 12 the future tense. अब future tense हम पढ़ रहे हैं after we finished your present tense and past tense पिछले दो वीडियो में। अगर आपको वो वीडियो चाहिए तो आप मेरे प्लेलिस्ट में जाके देखिए, वो वीडियोस है। क्लास फोर के प्लेलिस्ट में आपको चैप्टर नंबर टेन और ट्वेल्व के वीडियोस मिल जाएँगे जो कि प्रेजेंट टेंस और पास्ट टेंस के हैं। वो समझिए, फिर आके future tense का वीडियो भी देखिए। अब आइए let us go over to future tense. Future मतलब जो होने वाला है, भविष्य काल जो होने वाला है, अभी तक हुआ नहीं है या हो नहीं रहा है, वो होने वाला है, तो उसे हम बोलते हैं future tense. Now let us see, the boy is telling his friend that he would talk to him sometime in the future. यहाँ पे जो बॉय है वो फ़ोन पे अपने फ्रेंड को बोल रहा है I will call you later, मतलब फ्यूचर में वो कभी उससे बात करेगा। तो हर सेंटेंस में मैंने क्या बोला, पहले आइडेंटिफाई कीजिए सब्जेक्ट कौन है, यहाँ पे आई, और वर्ब क्या है, कॉल। ठीक है, अब इसके इसके साथ हम कौन सा टेंस डालेंगे वो आइडेंटिफाई करेंगे। Now notes, we use simple future tense to express a future action, that is something that will happen in the time after now. अभी से पहले मतलब अभी से भविष्य में क्या होने वाला है वो हमें सिंपल future tense बताएगा। We express facts and certainty in simple future tense. Example, she will come to our place on Sunday. Now यहाँ पर सब्जेक्ट कौन है स्टूडेंट्स, she, and verb क्या है, come. Has she already come? No, वो कब आएगी, संडे आएगी। तो ये सिंपल future tense हो गया आपका। ठीक है, we will complete the work tomorrow. क्या हमारा काम कंप्लीट हो गया है? नहीं, हम उसे कंप्लीट करेंगे कल। तो इसीलिए ये भी आपका सिंपल future tense हो गया। Now we use simple future tense to express a spontaneous decision. Spontaneous decision मतलब अभी का अभी, अभी हम दोनों बात करें और अभी हमने डिसाइड किया, तो उसे बोलते हैं spontaneous. Example, I will book my tickets right now. ये जो राइट now, ये एक स्पॉन्टेनियस डिसीजन हो गया। अब सब्जेक्ट आई एंड वर्ब है book. So I will book my tickets right now, मतलब मैंने अभी तक बुक किया नहीं है, तो इसीलिए मैं डिसाइड कर रही हूँ कि अभी का अभी मैं बुक करूँगी, इसीलिए ये आपका सिंपल future tense है। We will complete the work now. क्या वर्क कंप्लीट हो चुका है? नहीं, हमने डिसीजन लिया है कि हम कंप्लीट अभी करेंगे। तो जहाँ पर भी हम एक स्पॉन्टेनियस डिसीजन या उसी मौके और पॉइंट पे ही डिसाइड करना कि हम क्या करने वाले हैं, वो हमें सिंपल future tense एक्सप्रेस कराता है। ठीक है, Now children, in simple future tense, shall is used to make an offer or a suggestion, usually with I and almost always when asking questions, that is interrogative form. अब हम shall कहाँ पे यूज़ करते हैं, जहाँ पर अगर हम कुछ ऑफर दे रहे हैं, like example, shall I book the tickets now, क्या मैं अभी टिकट्स बुक करूँ, मैं आपको एक ऑफर दे रही हूँ, तो वहाँ पर हम शैल यूज़ करेंगे, विल नहीं। एंड एक सजेशन देने पर, shall we go to see the play tonight, मैं आपको सुझाव दे रही हूँ कि क्या हम आज जाके मूवी देख सकते हैं, तो अगर मैं एक सुझाव या एक ऑफर दे रही हूँ वहाँ पर हम शैल वर्ड यूज़ करेंगे। ठीक है, now let us do the worksheet. He needs your help to fill in the blanks in the sentences given below using the verbs. इनको future tense में हमें करना है। I hope it dash during holidays, rain. I hope it will rain. ठीक है, अब यहाँ पे तो कोई सुझाव या ऑफर नहीं है, इसीलिए विल होगा। I dash call my sister now, I shall call my sister now. ये आपका एक स्पॉन्टेनियस डिसीजन हो है जो कि आपका शैल कॉल में होगा। Number 3, I dash buy cake for her party tomorrow. I shall buy cake for her party tomorrow. Radha dash come to our house on Friday for a visit. Radha will come, अभी तक आई नहीं है, so Radha will come. I dash meet my grandparents today. I shall meet my grandparents today. So यहीं पर हमारा future tense का चैप्टर ख़त्म होता है। अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगा तो please like, share and subscribe ज़रूर कीजिए। Thank you students.